स्टूडेंट्स, थंबनेल तो आपने देख ही लिया होगा, थंबनेल देखकर ही आपने प्रेस किया है इसमें, तो आपको QUESTION पता ही है। QUESTION इज वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए, अ, QUESTION 9th स्टैंडर्ड polynomial का है ये QUESTION। RS Agarwal, RD Sharma और एनसीईआरटी तीनों ही बुक में है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। देखिए स्टूडेंट करना है तो देखिए इसकी सबसे आसान ट्रिक मैं बता देता हूँ आपको। ये एक आइडेंटिटी होती है my dear friends, you must remember this identity. आपको अच्छे से ये लर्न होनी चाहिए। आप प्लीज़ इसको 5 टाइम्स ज़रूर लिख कर देखें, 5 टाइम्स मॉर्निंग में, 5 टाइम्स इवनिंग में आप प्लीज़ इसको लिखेंगे तो आपको लर्न हो जाएगी। आगे तक के एग्जाम्स के लिए आप जब फर्दर स्टडी करेंगे तब भी ये इक्वेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट आइडेंटिटी। देखिए 5 टाइम्स लिखकर देखनी है। जो बच्चे इसे 5 टाइम्स लिखेंगे उन्हें मिलेगी ये चॉकलेट, स्क्रीन पे दिखाई दे रही है आपके, बहुत अच्छी चॉकलेट ये आपके घर पहुंच जाएगी। और जो बच्चे इसे 5 टाइम्स नहीं लिख कर देखेंगे दो बातें होंगी, एक तो उन्हें ये लर्न नहीं होगी और दूसरा देख लो फिर तो अच्छे से इसे लर्न कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, <coughs> जब स्टूडेंट आप इसे लिख देंगे ये, अब उसके बाद देखिए क्या करना है, आपको ये एल एच एस लेनी है। हमें जो प्रूफ करना है ये हम लिख देते हैं, हम लिखते हैं टेकिंग एल एच एस, और वो एल एच एस क्या है हमारे पास, देखिए स्टूडेंट ये एल एच एस है, ये आर एच एस है, right, left hand side right hand side, तो हम एल एच एस लेके राइट हैंड साइड बनाएंगे तो प्रूव हो जाता है। देखिए शो करने के लिए जब भी हमें शो करना होता है तो हम राइट हैंड साइड लेके लेफ्ट हैंड साइड लाते हैं या लेफ्ट हैंड साइड लेके राइट हैंड साइड लाते हैं। तो ये एल एच एस ले लिया हमने, ले लिया x cube plus y cube plus z cube minus three x Y Z. अब देखिए फ्रॉम 1, इस इक्वेशन 1 से जो आइडेंटिटी है इससे हम इसकी वैल्यू क्या लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं कि नहीं, तो हम लिख सकते हैं x plus y plus z x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x, और यहां लिख देंगे फ्रॉम 1। यहां तक आया होगा सभी बच्चों को। अब स्टूडेंट देखिए जब हमारा राइट हैंड साइड देखते हैं तो यहां पर एक वन बाई टू है, x plus y plus z है, तो x plus y plus z तो आ गया। वन बाई टू लाने के लिए हम क्या करेंगे, 2 से तो डिवाइड कर देंगे, राइट, और 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, वो देखिए इन सब में मल्टीप्लाई हो जाएगी, और वो हो गया two x square two y square two z square minus two x y minus two y z minus two z x. ठीक है, आपको यहां लाइन लिखनी है multiply and divide by 2, right. <coughs> Student देखिए मैं फिर बता रहा हूं, हम तो आपको बहुत ही आराम से और प्यार से बताते हैं, हमारे टीचर्स ऐसे नहीं करते थे, हालांकि वो बहुत अच्छे थे, उन्हीं की वजह से हम आज यहाँ हैं, लेकिन हमारे टीचर्स कैसे थे देख लीजिए, राइट। लेकिन मैं आपसे फिर भी बार बार आपसे प्यार से कह रहा हूँ कि प्लीज़ आप इसको आइडेंटिटी को अच्छे से लर्न करो और इस QUESTION की प्रैक्टिस करें बार बार। अब देखिए यहाँ पर आ गया, तो देखिए अब स्टूडेंट यहाँ पर तो मेरा आर एच एस बनता हुआ दिख रहा है, राइट। अब देखिए यहाँ टू एक्स स्क्वायर है, तो मैं क्या इसे ऐसे लिख सकता हूँ, x square plus x square, two x square हो जाएगा। ऐसे इसे लिख सकता हूँ y square plus y square, ऐसे इसे लिख सकता हूँ z square plus z square minus two x y minus two y z और माइनस टू जेड एक्स ऐसे ही रहेगा। अब स्टूडेंट देखिए वन बाई टू X plus Y plus Z. अब यहां पर देखिए ये एक्स स्क्वायर और ये वाई स्क्वायर और ये टू एक्स वाई, ये मिलकर क्या हो गया, देखिए x square plus y square minus two x y, ये a minus b whole square identity हमने पढ़ी है। तो देखिए मैं इसे बंद करके ब्रैकेट में लिख सकता हूं x minus y whole square, इसी तरह ये वाला वाई स्क्वायर, ये वाला वाई स्क्वायर, ये वाला जेड स्क्वायर और टू वाई जेड, ये मिलकर हो गया वाई माइनस जेड स्क्वायर। इसी तरह जो बचे हैं लाइक जेड एक्स, जेड और ये वाला एक्स स्क्वायर, ये हो गया z minus x whole square. My dear friends, यही तो हमारी क्या है, आर एच एस। देख सकते हैं आप my dear friends, यही तो हमारी आर एच एस थी। तो स्टूडेंट बहुत सिंपल है, आप वीडियो को प्ले एंड पॉज करके बार बार देखिए हमारी प्रीवियस वीडियोस, और ये हम बहुत सारी 9th standard polynomial ला रहे हैं, इसके अंदर बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, हॉट क्वेश्चंस। आप प्रीवियस वीडियोस को देखिए और सबसे ज़्यादा एनसीईआरटी सॉल्यूशन देखिए जो हम प्रीवियसली अपलोडेड कर चुके हैं, अपलोड कर चुके हैं, राइट। टिल then, जय हिंद, जय भारत।